हेलो मेंबर्स, अब देखो आज मार्केट रिकवर करता हुआ दिखाई दिया। देखो आप इन्वेस्टर्स लोग कोई भी डिसीजन ले कि यहाँ पे सर ये फेक रिकवरी है, प्रॉपर रिकवरी है, ये वीडियो अंत तक देखेगा आपको प्योर समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे मार्केट में चल क्या रहा है। ठीक है, वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और कोई डाउट रहता है कमेंट जरूर कीजिएगा। एंड अगर आप पूछे सर कल तक तो आप बेरिश थे, क्या आप वापस आप बुलिश हो गए? नहीं, एन ओ नो, मैं बुलिश नहीं हुआ हूं। लास्ट टाइम भी, भी मैंने आपको क्लियर बोला था, यहां पे जो फॉल आया था कि भाई मार्केट में अभी मुझे प्रॉफिट बुकिंग दिखाई दे रही है, क्योंकि कंटिन्यूसली सिग्नल्स आ रहे थे प्रॉफिट बुकिंग के। जिनको नहीं पता है देखो यहाँ पे ये मिड कैप का चार्ट है, यहाँ पे सिग्नल दे, यहाँ पे बड़ा सिग्नल था, यहाँ पे सिग्नल था, और ये कंफर्मेशन सिग्नल था क्योंकि यहाँ पे ये हाई ब्रेक करता हुआ नहीं दिखाई दिया। ठीक है, तो ये सिग्नल्स मिल रहे थे और उसी टाइम पे बोला था मैं अभी भी पॉजिटिव नहीं हूं। हालांकि मैं निफ्टी में उस टाइम पॉजिटिव था क्योंकि निफ्टी ऑल टाइम हाई मारा था, लेकिन mid cap and small cap में यहां पे मैं पॉजिटिव नहीं था। और आप देखोगे आज की जो रिकवरी अगर पूछने जाए, ये स्टिल पॉजिटिव रिकवरी है, अच्छी रिकवरी है, लेकिन आप इसको 100% सुपर पॉजिटिव रिकवरी नहीं कंसीडर कर सकते। ठीक है, और जो इन्वेस्टर्स खुश हो रहे हैं मेरे भाई, आप यहां पे देखो, ये मैं आपको आईटीआई का डेटा बताने वाला हूं। आईटीआई आप देखोगे स्टॉक आज जो रिकवरी किया है, तो भाई आप टॉप से देखना या आपके पोर्टफोलियो स्टॉक के टॉप से देखना स्टॉक कहां से कितने गिरे हैं। ठीक है, तो आज की जो रिकवरी है वो अच्छी रिकवरी है डेफिनेटली, लेकिन टॉप के लेवल से काफी अभी नीचे आए हैं मार्केट के स्टॉक्स। समझ में ही बात है, होप ये पॉइंट समझ में आ रहा है। चलिए अब देखो एग्जैक्टली क्या करना है, वीडियो एंड तक देखिएगा, प्योर समझा दूंगा। लेकिन चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट करें जरूर सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन हिट कर देना। ठीक है, चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। देखो हमेशा एक बात याद रखनी चाहिए, मुझे लोग कल बहुत सारे कॉल्स कर रहे थे कि सर मार्केट कब रिकवर करेगा, अब यहाँ पे हम लोग लॉस बुक करके चले जाए वगैरह वगैरह। मैं हमेशा आपको एक चीज बताता हूं कि मार्केट में अगर आपको एग्जिट करना है ना, पहले एग्जिट करना सीखो। आप पूरा दुनिया निकल जाए उसके बाद आप सोचोगे एग्जिट करेंगे तो वो पुल बैक करोगे, आप ऐसे ही रोने लगोगे जैसे कि आप यहां पे रो रहे हो। ठीक है, तो हमेशा सोचिएगा पहले एग्जिट करने का, ना ही बाद में, ना ही बड़े फॉल आने के बाद एक पुल बैक आया और आप रोने लगे। ठीक है, हमेशा याद रखिएगा पहले एग्जिट का बटन दबाना है, ना ही बाद में। और कब बटन दबाना है वो मैं आपको बहुत बार समझा चुका हूं, वार्निंग के साइंस में आपको बता चुका हूं। अब अभी क्या करना है वो सुनेगा। ये पहले रिकवरी क्यों है, तो उसके पीछे दो कारण है, ध्यान से सुनेगा। ये जो मार्केट में रिकवरी आती हुई दिखाई दी उसके पीछे दो कारण है। पहला तो यहाँ पे पुल बैक है। ठीक है, आज निफ्टी में एक्सपायरी थी, मार्केट में वन वे फॉलिंग होता हुआ दिखाई दिया। और जनरली हम लोगों ने देखा है कि अगर इतने बड़े फॉल्स आते हैं तो या तो वो मार्केट में ट्रेंड कंटिन्यू करते हैं या फिर यहां से रिकवरी करते हैं। ऐसा हम लोगों ने यहां पे भी दिखा था, बहुत बड़ा फॉल था, यहां पे भी दिखा था, बहुत बड़ा फॉल था, और यहां पे रिसेंटली बहुत सारे हम लोगों ने देखे थे कि यहाँ पे रिकवरी करते हुए दिखाई दिया। अगर तीन परसेंट या उससे ज्यादा फॉल आता है तो मिड कैप में एक छोटे से पुल बैक्स आते हैं। ठीक है, यहाँ पे भी आप देखोगे पुल बैक्स आए थे, दो दिन टिके थे, लेकिन उसके बाद वापस गिर गए थे।
समझ में ही बात है? तो अभी इसको परफेक्ट मत समझिएगा, ये एक पुल बैक निशानी आपको दिखाई दे रही है। तो ये फर्स्ट रीजन था पुल बैक है। सेकंड पॉइंट क्या है? तो यहाँ पे मॉर्निंग में ही फिंच ने डेटा अपडेट किया था कि रेट कट हो सकते हैं RBI के द्वारा बाय 50 बेसिस पॉइंट। अब ये कब करेगा कहना मुश्किल है यहाँ पे, लेकिन क्लियर बता दिया कि बाय करंट साल के अंदर 50 बेसिस पॉइंट का रेट कट हो सकता है। अब ध्यान से सुनिएगा, ये रेट कट क्या करेगा, रेट कट जो होगा वो क्या मायने कर सकता है। तो हमेशा याद रखिएगा कि रेट कट जो होते हैं ना, ठीक है, जिन पे कंपनी में कर्जा ज्यादा होता है ना उनके लिए बेनिफिटेड होता है, क्योंकि कर्जा ज्यादा होता है तो उनको लोन ज्यादा पे करना पड़ता है, इंटरेस्ट ज्यादा चुकाना पड़ता है। अब जैसा ही रेट कट हो गए तो इंटरेस्ट कम चुकाना पड़ेगा, ठीक है, समझ वाली बात है। तो जैसे कि मान लो यहाँ पे आपने कुछ 50 लाख की लोन ले ली, आपका हफ्ता आ रहा है 19,000 का, तो उसकी जगह 18,000 का हफ्ता आ जाएगा, ईएमआई बोलते हैं ना। तो लोग क्या करते हैं, बड़े-बड़ी जो कंपनीज होती है वो करोड़ों में इनका इंटरेस्ट आता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो उनका जो इंटरेस्ट रेट है वो कम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। तो इनका प्रॉफिट मार्जिन और फाइनल प्रॉफिट आपको ज्यादा दिखाई देगा, ठीक है। तो ईपीएस बढ़ जाएगी, इसकी वजह से इनको बेनिफिटेड हो सकता है। तो ये जो आपको स्मॉल कैप में मिड कैप में रिकवरी आती हुई दिखाई दी, ये सेकंड सिग्नल है कि मार्केट में रिकवरी क्यों आई, तो कि यहाँ पे फिंच ने यहाँ पे डेटा आपको अपडेट करते हुए दिखाई दे कि रेपो रेट कट होने वाला है, ठीक है। ये सेकंड पॉइंट था। थर्ड ट्रिगर इवेंट क्या थी, तो क्या फिंच ने रेटिंग इंडिया की जीडीपी की फोरकास्ट पॉजिटिव कर दी, 6.5 से 7 की कर दी, जो काफी बड़ा पॉजिटिव ट्रिगर हम लोग कंसीडर कर सकते हैं। ये मॉर्निंग में डेटा आ चुके थे, उसके बाद मार्केट में आपको शार्प रिकवरी आती हुई दिखाई दी, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे निफ्टी 150 पॉइंट्स गेन किया, यहाँ पे क्लियर कट मेंशन था ऑलरेडी कि फिंच ने रेटिंग यहाँ पे 50 बेसिस पॉइंट यहाँ पे बोला है कि RBI कट कर सकता है रेट, ठीक है, समझ में बात है। तो ये सभी चीजें जिसकी वजह से मार्केट रिकवर करता हुआ दिखाई दिया। तो तीन मेजर चीजें आपको मैंने समझा दी हैं। अब आगे क्या हो सकता है, अब ध्यान से सुनेगा, क्या ये सर ट्रैप है? हो सकता है, मैं नहीं बोलूंगा 100% ट्रैप है, लेकिन हो सकता है। और मान लो ट्रैप नहीं भी हुआ तो भी मुझे पुल बैक यहाँ पे कुछ दिनों के लिए दिखाई दे रहा है। जिस तरह से आज की रिकवरी है वो ऐसा लग रहा है दो दिन सस्टेन कर सकती है अगर सेबी फ्राइडे का कुछ जोल जाल ना कर दे। लास्ट टाइम मार्केट फॉलो हुआ था सेबी की वजह से, मार्केट अभी रिकवरी की है पुल बैक की वजह से, लेकिन अगर वापस गिरा तो वो भी सेबी की वजह से हो सकता है। अब क्या है एग्जैक्टली वो सुनेगा। बोलते हैं जिनको नहीं पता है, स्ट्रेस टेस्ट होने वाला है। स्ट्रेस टेस्ट यानी कि क्या होता है कि मान लो आप लोगों ने यस बैंक का नाम सुना होगा, ठीक है। हुआ क्या था यस बैंक के अंदर कि यस बैंक का दिवाला निकल चुका था, ठीक है। काफी लोन यहाँ पे बैड लोन्स दिए थे, बैड लोन्स देने की वजह से बैंक के पास बहुत सारे फंड्स नहीं थे, ठीक है। मान लो आप, आप सेविंग अकाउंट होते हैं ना, तो आप पैसे विड्रॉ करते हैं, तो बैंक क्या करती है, बैंक यहाँ पे पैसे एज ए इंटरेस्ट पे देती है। अब बहुत सारी पब्लिक एक साथ आ जाती है पैसे विड्रॉ करने के लिए, ठीक है। तो यस बैंक पास तो होता नहीं है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उन लोगों ने बैड लोन्स दे दी थी, अब लोन्स वापस तो नहीं आ रही है, तो उसकी वजह से होगा क्या, यस बैंक उठ जाएगा, समझ में बात है? तो सेम चीजें यहाँ पे म्यूचुअल फंड के साथ होने वाला है। ओके, अब होगा क्या कि यहाँ पे मान लो म्यूचुअल फंड अगर एक साथ पैसा विड्रॉ करेगी, यानी कि म्यूचुअल फंड में पैसे किसके, तो कि इन्वेस्टर्स के। अगर इन्वेस्टर्स एक साथ दौड़ के पैसा विड्रॉ करेंगे तो क्या कोई प्रॉब्लम आएगी मार्केट को, क्या म्यूचुअल फंड को कोई प्रॉब्लम आएगी, वगैरह वगैरह। तो इसको बोला जाता है स्ट्रेस टेस्ट। ठीक है, तो म्यूचुअल फंड का स्ट्रेस टेस्ट होने वाला है और वो आपको फाइनल आउटपुट फ्राइडे को दिखाई देगा, फ्राइडे यानी कि कल दिखाई देगा। ठीक है, तो ये अगर स्ट्रेस टेस्ट यहाँ पे कोई भी म्यूचुअल फंड या तीन मेजर म्यूचुअल फंड या फिर कोई अच्छे स्मॉल म्यूचुअल फंड अगर स्ट्रेस टेस्ट को पास नहीं कर पाया तो जनरेट कर सकता है इशू और मार्केट में वापस प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, क्योंकि स्ट्रेस टेस्ट में जो मेन प्रॉब्लम आ सकती है वो स्मॉल एंड मिड कैप्स में आ सकती है। तो अभी भी इसको परफेक्ट रिकवरी मत सोचेगा। ठीक है, समझ में बात है। तो अगर किसी ने स्विंग ट्रेड किया है, हम भी करते हैं, तो हम लोगों ने आज कुछ स्विंग ट्रेड किया है, लेकिन पॉइंट आता है कि कल केयरफुल रहना है, हो सकता है ये डेटा आपको कल मार्केट के बाद आए, तो आपको पोजीशन हो सके उतनी हल्की रखनी है। लेकिन एक बात ध्यान में रखिएगा कि अगर हल्की नहीं रखोगे तो एक एक दिन में जो स्टॉक 10-10% गिरे थे ऐसा हो सकता है। और वापस बोलूंगा मैं डराता नहीं हूं, लेकिन आपको केयरफुल जरूर रहना है। बाद में गिर जाने के बाद आप पूछोगे सर मैं बेच दूं और बाद में वापस पुल बैक कर गया, 20% फॉल करने के बाद वापस रोओगे तो उसके पास मेरा पास कोई आंसर नहीं होगा। ठीक है, तो हमेशा केयरफुल पहले रहना पड़ता है, नहीं बाद में। ठीक है, कुएं में कूदने के बाद हाथ पैर टूट गए, सर मैं क्या करूं, उसका कोई इलाज नहीं है, पहले आपको केयरफुल रहना पड़ेगा। ठीक है, तो ये बात ध्यान में रखिएगा, आपको फ्राइडे को बीटीएसटी या पोजीशन काफी हल्की रखे जाना है, क्योंकि अगर कुछ भी हुआ, ये डेटा अगर बाद में आफ्टर the market तो आप फंस सकते हैं मंडे को। ओके, चलिए वो भी ये पॉइंट क्लियर हो चुका है। अब बात करते जाए रेलवे स्टॉक्स में। अब देखो रेलवे स्टॉक सबसे ज्यादा रिबाउंड किए हैं, IRFC, RVNL, ircon जैसे स्टॉक सबसे ज्यादा रिबाउंड किए हैं। और आप देखोगे कि सर कोई फॉल किए स्टॉक, तो भाई यस, आज भी कोई स्टॉक फॉल किए हैं, ठीक है, टाटा इन्वेस्टमेंट वगैरह वगैरह, लेकिन हम लोग इसको छोड़ देते हैं, जो स्टॉक ऊपर गया हम लोग उसको डिस्कस करते हैं। अब ध्यान से सुनेगा, अगर पहले नंबर वन पॉइंट पूछने जाए कि सर क्या ये फेक पुल बैक है, तो अभी के लिए मैं इसको फेक पुल बैक नहीं बोलूंगा, क्योंकि ये जो अगर फेक पुल बैक होता तो आज ज्यादातर स्टॉक्स आपको अपर सर्किट में जाते हुए नहीं दिखाई देते, मैक्सिमम दो या तीन स्टॉक होते, लेकिन आपको ज्यादातर स्टॉक 17, 18, 19% जाते हुए दिखाई दिए। आप देखोगे मैक्सिमम स्टॉक 10% के आसपास है। ठीक है, तो ये आप इसको प्योर फेक पुल बैक नहीं बोल सकते, समझ में बात है। हालांकि ये जितने भी आप स्टॉक्स देख रहे हैं ना भाई, आप इसको मत समझेगा कि भाई ये अच्छे वाले स्टॉक्स होंगे। मैं आपको एक एग्जांपल बताना चाहूंगा, फोकस कीजिएगा। अभी रिसेंटली फरवरी फर्स्ट को बीएलएस इंटरनेशनल 400 पे था, कितना 400 पे, और लास्ट डे को, प्रीवियस डे को ये स्टॉक कितना गया 250 पे, ऑलमोस्ट 50% का करेक्शन ये बंदा कर चुका था ऑलमोस्ट। ठीक है, तो आप इसको मत समझिएगा भाई ये अच्छ-, इतने अच्छे स्टॉक से इसकी वजह से रिकवर किया, नहीं, ये ओवरसोल्ड शायद ज्यादा हो चुके हैं। आप देखोगे डेली चार्ट पे 20 आरएसआई था, ठीक है, ज्यादातर आप स्टॉक देखो कि डेली चार्ट पे ट्वेंटी आर एस था, तो ये ओवरसोल्ड की वजह से आपको पुल बैक करते हुए दिखाई दिए, लेकिन टॉप के लेवल से अभी भी काफी बड़े क्रैश है। ठीक है, मान लो किसी ने 400 पे लिया होता, अभी जो बीएलएस का आईपीओ आया है उसकी वजह से, ठीक है, तो अभी भी ये स्टॉक उनके प्राइस से नीचे, उनको पूछना एक बार के लिए। तो आपके ज्यादातर स्टॉक्स अभी भी नीचे हैं, ये सिर्फ पुल बैक की या ओवरसोल्ड की वजह से आते हुए दिखाई दिए हैं। ठीक है, और हो सके तो ये सभी स्टॉक शायद अपने प्राइस के आसपास भी ना है, फ्यू स्टॉक्स को छोड़ के अपने प्राइस के आसपास ना है। और जिनको नहीं पता है आज स्टॉक्स भी 52 हाई मारे, जैसा कि सोलर इंडस्ट्रीज। आप देखो सोलर इंडस्ट्रीज दो दिन में फॉल नहीं हुआ, लेकिन आज 52 हाई मारा। ठीक है, हम लोगों ने आज ट्रेड किया था, हम लोगों ने 2-3% में प्रॉफिट बुक कर लिया। क्लियर? तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि स्टॉक अच्छे वाले स्टॉक भी मार्केट में पड़े हैं। ओके, अगर बात करें जाए रेलवे स्टॉक्स की, तो एक बात याद रखना, आप ध्यान से सुनिएगा जो मैं बोल रहा हूं। रेलवे में, ठीक है, मैं रेलवे की बात कर रहा हूं, रेलवे में अभी भी पॉजिटिविटी है। मैंने आपको एक वीडियो बना के बताया था कि मार्केट में अगर जब भी गिरे, मार्केट में अभी जब भी गिरावट आए तो आपको रेलवे स्टॉक्स को रडार पे जरूर रखना है। अभी जो रेलवे में पुल बैक है वो काफी पॉजिटिव पुल बैक है। ये एक मायने करता है कि हम लोग जो जून जुलाई में जो बजट आएगा, यानी कि इलेक्शंस के बाद जो बजट आएगा, उसमें ये 52 हाई वापस मारेंगे, और वो 52 हाई मारने के लिए इसको नीचे के लेवल से सपोर्ट लेना जरूर पड़ेगा। ठीक है, ये सपोर्ट लेगा तब ये स्टॉक जाके लाइफ टाइम हाई मारेगा ना कुछ महीनों के बाद, तो इसको सपोर्ट तो लेना ही पड़ेगा। तो मार्केट में जब भी पुल बैक हो, पहले रेलवे को पुल बैक डेफिनेटली करना पड़ेगा अगर उसको बजट में मोमेंटम अच्छी करनी है तो। ठीक है, ये एक पॉसिबिलिटी होती है, जिनको नहीं पता ये लॉजिक्स, वो शायद शेयर मार्केट में 1-2 साल पहले होंगे। ठीक है, ये अगर आप एक्सपीरियंस हो गए तो आप ऑटोमेटिक समझ जाओगे मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूं। ठीक है, तो मेरा पॉइंट शॉर्ट एंड सिंपल में ये है कि अभी के लिए स्टॉक ने सपोर्ट लिया है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लिया है। तो अब ये स्टॉक कहना मुश्किल है कि भाई ये स्टॉक अभी ऑल टाइम हाई मारेगा शून, नहीं, ऐसा नहीं होगा। ये क्या करेगा, यहाँ पे थोड़ा और ऊपर जाएगा, फिर यहाँ पे टाइम स्पेंड करेगा एक रेंज में, फिर जाके ऊपर जा सकता है। ठीक है, समझ में ही बात है। तो आपको रेलवे स्टॉक्स को तो जरूर रडार पे रखना है। रेलवे हो जाए, hudco हो जाए, ये सभी स्टॉक्स आपको रडार पे जरूर रखना है। ये अभी भी और पॉजिटिव है, लेकिन पॉइंट क्या है आपको ध्यान में रखना है, बल्क मत करना, क्योंकि फंसोगे तो बहुत खराब फंसोगे। समझ में ही बात है। और अगर गिरेंगे तो यही पहले गिरेंगे, ये बात ध्यान में रखिएगा। मान लो कुछ भी गड़बड़ी आई मार्केट में, या स्ट्रेस टेस्ट नेगेटिव आया, या सीबीआई, अभी एसबीआई का जो कोर्ट केस चल रहा है ना वो इलेक्ट्रल बॉन्ड्स वाला, ठीक है, उसका डेट भी 15 मार्च को है, if I am not wrong. ठीक है, अगर वो डेट में कुछ नहीं आया तो अच्छी बात है, अगर आ गया तो भी ये स्टॉक सभी पहले लुढ़केंगे। ठीक है, तो ये हाई बीटा वाले स्टॉक से, हाई बीटा यानी कि हाई रिटर्न हाई रिस्क वाले स्टॉक है, तो अगर ये रिकवर कर गए तो ये स्टॉक बजट तक यहाँ पे स्टॉक 15 को हाई मार सकते हैं। तो ये जो भी स्टॉक्स आज ज्यादा पुल बैक किए हैं, जो कम गिरे हैं, वो सबसे ज्यादा आप लोग को रडार पे रखने हैं। ठीक है, जैसे कि hudco, RVNL, आरएफसी जैसे स्टॉक आपको ज्यादा रडार पे रखने हैं। अगर बात करने जाए ireda की तो आप ध्यान में रखिएगा, देखो फेक पुल बैक किसको बोलते हैं, जैसे कि यहाँ से ऊपर गया, ये फॉल हुआ, अब यहाँ जो पुल बैक आया था 180 तक वो फेक पुल बैक था, क्योंकि अगर 180 इसको जाना होता तो ये स्टॉक आज 120 पे ट्रेड नहीं करता, ठीक है। और आज अगर इतने सभी स्टॉक ज्यादातर सर्किट में थे तो ये बंदा 5% की सर्किट लगा ही देता, ठीक है। क्लोजिंग 5% के नीचे ही है, वो नेगेटिव चीजें हैं ireda के लिए, ठीक है। तो इसको अभी पॉजिटिव मत समझेगा, ये एक पुल बैक्स है, ठीक है। होप ये पॉइंट आपके क्लियर हो चुके हैं। स्टिल कोई डाउट रहता है कमेंट जरूर कीजिएगा, और हो सके तो पोजीशन मीडियम रखिएगा। और एक बात ध्यान में जरूर रखिएगा कि इसमें अगर एक ड्रॉप आ जाता मिड कैप स्मॉल कैप में, ठीक है, तो आराम से मिड कैप, माफ कीजिएगा मिड कैप आराम से 44,000 की रेंज में आ जाता अगर आज गिर जाता, और अगर आज गिर जाता तो आराम से आप एसआईपी mutual fund में डाल सकते थे, अच्छी इन्वेस्टमेंट, ठीक है। मैं वेट ही कर रहा था कि अगर आज एक बार के लिए अच्छा गिर जाए तो यहाँ पे एक अच्छा खासा सपोर्ट है, यहाँ पे मिड कैप्स में हम लोग इन्वेस्ट कर सकते थे, लेकिन ये यहाँ पे नहीं गिरा। हो सके तो शायद यहाँ पे पुल बैक करके आ सकता है यहाँ पे, तो ये बात ध्यान में जरूर रखिएगा फ्यूचर के अंदर। क्लियर? होप आज का वीडियो पसंद आएगा, समझ में आएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा वीडियो को, और दूसरे वीडियोस रखता रहता हूँ वो भी चेकआउट जरूर कीजिएगा। एंड टेलीग्राम में नहीं है, जाके जरूर जुड़ेगा, सर्च करना है माई StockMarket Funda. और अगर हमारी कम्युनिटी के साथ जुड़े नहीं है आप जाके जुड़ सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स में प्रोवाइड कर दूंगा। एंजल ब्रोकिंग की, फायर्स, अपस्टॉक्स, किसी भी एक की लिंक में आप यूज करके Demat account ओपन कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।